गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं दोस्त आप सब? आ, आज हम लोग बात कर रहे हैं फ्यूचर एंड ऑप्शन की जो स्पेशल स्ट्रेटेजी है उसकी लॉन्चिंग के बारे में। देखिए, कोई भी काम सही करना है उससे पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि हम गलत क्या करते हैं। तो आज के इस सेशन में हम लोग समझने वाले हैं कि फ्यूचर एंड ऑप्शन में या ट्रेडिंग में कौन सी ऐसी गलतियाँ हैं जिसकी वजह से लोग लगातार नुकसान के चक्कर में फंसे ही रहते हैं। ऐसा नहीं है कि प्रॉफिट नहीं होता ट्रेडर्स को, प्रॉफिट तो होता है, लेकिन वो प्रॉफिट कभी टिक नहीं पाता। दो चार दिन के लिए प्रॉफिट मेंटेन किया, बहुत खुश हो गए, बार बार आपको लगा कि नहीं चलो अब तो हम समझ गए हैं, अब तो हमको लॉस होगा नहीं, और उसके बाद फिर से लॉस आके घेर लेता है और चार दिन के लिए प्रॉफिट है तो पता लगा दस दिन के लिए लॉस ने घेर लिया। तो ये चीज अंदर ही अंदर आपका अपने ऊपर भरोसा खत्म कर देती है, और जब भरोसा खत्म हो जाता है तो हम डिसीजन लेना भी, कुछ सीखना, कुछ चुनना, कुछ समझना, कुछ प्रैक्टिस करना, ये सब हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। तो आज हम इस चीज को बहुत गहराई से समझने वाले हैं इस सेशन में कि क्या है जो हमको नहीं करना है, और उसके बाद ऐसा क्या सॉल्यूशन निकल के आता है जिससे हम चीजों को बेहतर तरीके से कर सकते हैं और जिसमें कोई भी ऐसा रिस्क नहीं है जिससे डरने की जरूरत पड़े। देखिए, जब भी हम अपनी कोई स्ट्रेटेजी लॉन्च करते हैं, जैसे 325 में इक्विटी कैश की स्ट्रेटेजी लॉन्च की थी, तो इसके पहले हम डायरेक्टली 2 से 3 बजे 1 घंटे आके वो स्ट्रेटेजी डिस्कस करते थे। लेकिन कई लोगों का ये रिक्वेस्ट था कि सर हम एकदम से डिसीजन नहीं ले पाते, हम इतने डरे हुए हैं चीजों से कि सब कुछ पता होते हुए, सब कुछ समझ आते हुए भी हमसे नहीं होता, निर्णय लेने की ताकत ही नहीं होती। ऐसा लगता कुछ भी करेंगे तो शायद हम कभी प्रॉफिट में नहीं जा पाएँगे, 2-4 दिन से ज्यादा प्रॉफिट में नहीं रह पाएँगे। तो कोई बात पूरी तरह समझने के लिए हमने ये फ्री वेबिनार रख दिया कि पहले हम एक फ्री वेबिनार रखते हैं जिसमें हम चीजों को समझे तसल्ली से, और उसके बाद कोई भी डिसीजन लें तो ऐसा अंदाजे में या आकर्षण में नहीं लें, उसको पूरी तरह समझ के कि हम क्या करने जा रहे हैं और इसका कोई स्ट्रेटेजी लेने के बाद या कोई चीज देखने के बाद उसका पूरा इस्तेमाल कैसे करना है। नहीं तो हम सुन तो लेते हैं किसी चीज को रामकथा की तरह, पर बाद में उसको निभा नहीं पाते, और अगर आप निभा नहीं पाएँगे तो फिर उससे कोई फायदा मिलने वाला है नहीं दोस्तों। तो आज सबसे पहले बात करता हूं ऑप्शन ट्रेडिंग की 10 मिस्टेक सबसे बड़ी ऑप्शन और फ्यूचर में जब आप ट्रेड करते हैं। पहली मिस्टेक है विदाउट हेजिंग आप एक डायरेक्शन का अंदाजा लगा के या तो फ्यूचर खरीद लेते हैं या फ्यूचर शॉर्ट सेल कर देते हैं या ऑप्शन खरीद लेते हैं या ऑप्शन राइट कर देते हैं। क्या लगता है आपको? लगा अचानक से कि चलो अब यहाँ से कोई चीज नीचे आ रही, जैसे एचएफसीएल था, है ना, एचएफसीएल बहुत अच्छी तेजी दिखा रहा था, तो 93 94 रुपीज पे एचएफसीएल गया, कहां से 55 60 रुपीज से। ऐसी रैली देखने में आई कि ऐसा लगा इससे अच्छा कोई शेयर ही नहीं। तो शुरू शुरू में हम उस स्टॉक से डरते हैं, बाद में जब डरने का टाइम आता है तब वो हमको अच्छा लगने लगता है, क्योंकि आप पिछले 5-10 दिन से सोच रहे हैं आज गिरेगा, अब गिरेगा, वहां से और ऊपर, अब गिरेगा, तब गिरेगा, फिर ऊपर, तो हर जगह आप चूक रहे हैं बाइंग को। फिर आपको लगा कि यार हम तो बाहर ही खड़े रह गए, तो अब आपको लगा कि ये तो गिरेगा ही नहीं, इसको बाय करते हैं, तो आपने बाय किया, वहां से थोड़ा और ऊपर गया। अब आपको ये ध्यान में नहीं रहा कि लेट एंट्री की तो अर्ली एग्जिट करना पड़ेगा, अगर देर से घुसोगे तो जल्दी निकलना है, याद रखना इस बात को अच्छे से। तो आपने लेट एंट्री की, एक तरफा आपने डिसीजन लिया और वो कुछ समय के लिए सही भी था, लेकिन वहां से जैसे ही रिवर्सल आया तो वो जो 60 रुपीज से एचएफसीएल को आप देख रहे थे, आप उसको 85 में एंट्री किया, 90 में एंट्री किया, 94 से वो एकदम पलटा और 80 रुपीज हो गया, फिर 75 हो गया, 72 हो गया और आप फंसे रह गए। मतलब यहाँ पे आपका रिस्क रिवार्ड रेशो गलत था ना। आपको समझना क्या है, दो रुपए कमाने के लिए दस रुपए का रिस्क नहीं लेना है, दस रुपए कमाने के लिए दो रुपए का रिस्क कैसे लेना है वो हमको समझना है। तो किसी को डायरेक्शन नहीं पता भाई। निफ्टी के बारे में अभी जो हुआ है कि निफ्टी तो ऊपर जा रही, नए नए हाई बना रही है और मिड एंड स्मॉल कैप में अच्छी खासी सेलिंग आ चुकी है। अब इसका क्या करें? पूरा बाजार आज सबसे बड़ा हाई बना रहा है, ऑल टाइम हाई, और उस वक्त 2000 में से 1500-1600 स्टॉक्स माइनस है, एडवांसेस 400 है, डिक्लाइन 1600 है। अब इसको कैसे समझें? तो ऐसा कॉम्प्लेक्स है मार्केट। ऐसे में मैं आपसे ये नहीं कहूंगा कि डायरेक्शन का अंदाजा लगाओ, मैं आपसे कहूंगा कि हेजिंग करना है हमेशा ऑप्शन में। अगर आपको तेजी लगती है तो आपने कॉल की प्रीमियम बड़ी रखी, पुट की छोटी रखी। अगर आपको मंदी लगती है तो आपने पुट की प्रीमियम बड़ी रखी, कॉल की छोटी रखी। लेकिन अगर बाजार धोखा देगा तो भी आपको नुकसान नहीं होगा। अगर आपको लगता है तेजी मंदी कुछ नहीं, रेंज बाउंड ही हो जाएगा, तो हम स्प्रेड बना सकते हैं कि एक कॉल खरीदा, एक कॉल को राइट कर दिया, इसको बोलते हैं स्प्रेड। तो अब आप बहुत सारे नए लोग समझ रहे होंगे कि ये कितनी सारी बातें हैं, ये तो हमको नहीं पता। इसीलिए दोस्तों जितना बड़ा आउटपुट आप चाहते हैं ना, ईमानदारी से वैसा इनपुट बना लेना, क्योंकि दुनिया में बहानेबाजी से आपको एक पैसे की भी ग्रोथ नहीं मिलती, आप एक कदम भी आगे नहीं बढ़ पाते। लेकिन अगर आपने कोशिश की और किसी को समझ में नहीं आ रही लेकिन आप कोशिश कर रहे हो, कोई आपका साथ नहीं दे रहा है लेकिन आप कोशिश कर रहे हो, तो आपको सफलता मिलेगी मिलेगी। और जब आप सफल हो जाएंगे तो लोग कहेंगे कि हमको मालूम था ये सफल होने वाला है, ये आदमी में दम था, ऐसा हमको लगता था। वो कब बोलेंगे? जब उनका आपको प्रोत्साहन चाहिए था तब नहीं बोलेंगे, जब आप सफल हो जाएंगे तब वो कहेंगे कि मुझे मालूम था इस आदमी में दम है। लेकिन जब आपको उनका प्रोत्साहन चाहिए था तब वो हो सकता है आप पे डाउट कर रहे हो।
तो पहली गलती क्या बताई? बगैर हेजिंग के डायरेक्शन का अंदाजा लगाना, कभी फ्यूचर एंड ऑप्शन में ये गलती मत करना। चाहे जैसी हेजिंग करें, फ्यूचर खरीदा साथ में पुट खरीदा, फ्यूचर खरीदा या अगले कॉल को राइट कर दिया, जैसा भी हेजिंग करना है पर हेजिंग जरूर चाहिए। फिर दूसरा, दूसरा मिस्टेक क्या है? केयरिंग इंट्राडे टू पोजिशनल। देखिए, जब आदमी की अपनी कोई स्टडी नहीं होती है तो जब मूवमेंट आता है ना, तो मूवमेंट में तो आदमी चुक जाता है। जैसे आपने देखा कि टाटा स्टील एकदम, एकदम से 1330 था, कहीं किसी ने कहा कि टाटा स्टील ले लो, हमने अपने 325 स्ट्रेटेजी में इसको 1330 1340 पे बाई करने को कहा था, तो एकदम से भरोसा नहीं हुआ, बहुत सारे लोग कहा ठीक है देखते हैं। अब अगले दिन वो 1340 खुला, 40 से कहीं 35 40 40 45 हुआ, फिर एकदम 55 60 हो गया, तो अरे लगा भाग रहा है भाग रहा है, आपने लिया 60 पे, 60 से वो 50 आया, आप घबरा गए, आपका ऐसे लेट हो गया, बाद में वापस वो 1390 और फिर 1454 चला गया। तो जहाँ पे डरना नहीं चाहिए था वहाँ पे क्यों डरे? क्योंकि अपनी कोई पकड़ नहीं थी। इसलिए वो कारण समझना बहुत जरूरी है कि इसको चुना क्यों गया है। मैं हमेशा अपनी स्ट्रेटेजी में स्टॉक पिकिंग पे सबसे ज्यादा ध्यान देता हूँ, क्योंकि आपकी दो आँखें हैं लेकिन स्क्रीनर्स की 100 आँखें हैं। तो स्क्रीनर्स को देख के जब आप चुनते हो ना, तो आप सारी चीजों में से बेस्ट स्टॉक चुनने की कोशिश करते हो, फिर भी, फिर भी उस पर अंधा भरोसा नहीं करते हो। हेजिंग फिर भी है, स्टॉप लॉस फिर भी है, अपनी सेफ्टी का नेट तो फिर भी हमने बना के ही रखा है। जब ऐसा काम करोगे तो फिर आपको कोई बड़ी परेशानी आए हो जाए उसकी गुंजाइश ही खत्म हो जाती है। तो मैं आपसे कह रहा था कि इंट्राडे में आपने देर से एंट्री की किसी चीज में, अब देर, देर से एंट्री करने के बाद में वो एकदम पलट गया, आप फंस गए। तो इंट्राडे से आपने सोचा कि इसको पोजिशनल रख लेते हैं। दोस्तों ध्यान रखना है इस बात का कि आपने कोई फ्यूचर ले लिया या आपने कोई ऑप्शन ले लिया और शाम तक इंट्राडे में वो पोजीशन आपको 10,000 माइनस दिखाने लगी। टोटल पोजीशन आपने बनाई थी ऑप्शन में 50,000 की और फ्यूचर में आपकी पोजीशन बनी हुई थी जो मार्जिन एंगेज था वो था समझो 1,80,000 का और उसमें 10,000 माइनस दिख रहे हैं। तो ये 10,000 माइनस है इसलिए उठा के इसको ले जाऊँगा अगले दिन के लिए, ऐसी गलती कभी मत करना। आप जब यहाँ पे रिस्क लेके जा ही रहे हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये समझना पड़ेगा कि एचएफसीएल जो आज 94 से 85 बंद हो गया है, अगर आप सिर्फ ये सोच के कि यार ये नीचे आ गया तो इसको अब रख लेते हैं, जब भाव आएगा तो बेचेंगे, तो 84 से अगले दिन 81 खुला और वहाँ से लुढ़क के जब 72 चला गया तो आपको पता लगा कि आप अपनी हरकतों की वजह से डूब गए।
अब इतना रिस्क लेके जा रहे थे तो आप क्या कर सकते थे? उससे निकल जाते, क्योंकि इंट्राडे के बेसिस पे आपने वो पोजीशन बनाई थी। अब अगर आपको लेके जाना है तो आप वो पोजीशन देखते जो कहीं से पूरा करेक्ट होके स्टॉक में आज वॉल्यूम आया, रिवर्सल आया है, उसको लेके जाऊँ। मुझे ये संभावना तो दिखे कि हाँ ये महीने भर से गिर रहा है, इसलिए आज नहीं कल नहीं तो परसों ऊपर जाएगा, लेकिन मैंने इसको एक सही लेवल पे खरीदा है। लॉजिक समझ रहे हैं बात क्या, कि मैं उतना ही रिस्क लेके जा रहा हूँ, लेकिन बस अब इसको ले लिया तो इसी में बैठ जाएँगे। आपने क्या सोच के लिया था? अगर आपने बगैर किसी जानकारी की किसी और की राय पे इतना बड़ा रिस्क ले लिया था तो उसकी सजा पा ली आपने, छोटी-मोटी सजा ले लो। अब अपनी जिम्मेदारी खुद लो। देखो नुकसान तो आपके निर्णय में भी हो सकता है, लेकिन कम से कम आपके पैसों पे तजुर्बा तो आपका हो। आपके पैसों पे दुनिया तजुर्बा कर रही है और आपको यह भी पता नहीं कि ये मैंने किया क्यों, इससे मैंने सीखा क्या। तो ये गलती कभी नहीं करनी है। तो दूसरी बात मैंने आपसे क्या कही कि आप इंट्राडे पोजीशन को कैरी फॉरवर्ड कर लेते हैं सिर्फ इस वजह से कि एक बार पोजीशन बना ली, एक बार आप अंदर घुस गए, आप बन गए अभिमन्यु, चक्रव्यूह में फंस गए, अब निकलना आपको नहीं आता। और इसका कारण सिर्फ इतना है कि अगर मुझे समझना नहीं आता तो मुझे निर्णय लेना नहीं आएगा। हमने दुनिया में सिर्फ मार्केट में नहीं, हर जगह ऐसे मट्ठे लोग देखे हैं जो एक बार किसी जगह घुस जाते हैं, अपनी मर्जी से नहीं किसी की मर्जी से भी घुसे हों, तो फिर वहाँ पे वो ऐसे सो जाते हैं कि अब जो होगा देखा जाएगा। और मार्केट में ये चीज आपको बहुत बड़ा इनाम देने वाली नहीं है, लाइफ में भी नहीं देती है। आपने कहीं कोई गलत रास्ता ले लिया है और आपके 2-4 किलोमीटर की मेहनत हो गई, आधा घंटा बर्बाद हो गया, तो भी मैं आपसे कहूँगा कि एक बार चेक कर लो दिशा सही है क्या। ये आधे घंटे का 2-4 किलोमीटर का नुकसान झेलने के बाद में निर्णय अपने हाथों से लो ना। और गलती करेंगे, एक बार करेंगे, दो बार करेंगे, लेकिन निर्णय लेना तो सीखेंगे ना। तो इंट्राडे पोजीशन को कभी भी कैरी फॉरवर्ड आप नहीं ले जाएँगे, ये बात आपके दिमाग में क्लियर रखनी है। ये सबसे बड़ी गलती होती है ऑप्शन में और फ्यूचर में। फिर होता है start directly by stock option instead of knowing stock behaviour with equity cash. Stock option stock future में सीधे कूद पड़े, क्योंकि लोग बातें बड़ी-बड़ी करते हैं आजकल। आजकल आपने देखा है ना कि जब पूरी दुनिया की खबरें आपके सामने आने लगी है तो आपको पता है कि 3 करोड़ की भी एक कार आती है, आपको पता है 10 करोड़ की भी कार आपको देखने को मिल जाएगी। तो जैसे ही कोई बेचारा 5 लाख रुपए का कोई मारुति का छोटा-मोटा मॉडल लाएगा तो एक छोटा सा 15 साल का बच्चा बोलेगा कि ये क्या उठा लाया, लाते तो ऑडी लाते, ये लाते, वो लाते, वो भी तो एक कार है। अब उस बंदे ने, बच्चे ने कभी पैसा बनाया, बचाया, कमाया तो नहीं है, तो उसको क्या पता लगता है कि क्या कितना पसीना निकलता है। ऐसे ही मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि जैसे हम कम, काम करने गए फ्यूचर ऑप्शन में, तो बोले इसमें कितना पैसा मिलेगा, बोले हजार पंद्रह सौ रुपए रोज के मिल जाएँगे। तो आदमी बोलता है बस हजार पंद्रह सौ, मैंने तो सुना यार यहाँ पचास पचास हजार रुपए एक दिन में कमाते हैं। तो पचास हजार रुपए कमाने वाले पचास हजार का या 1 लाख का रिस्क भी तो लेते हैं, आपके पास है। जब कैपिटल की बात आई, चेक कितना देना पड़ेगा, तो किसी ने कहा कि एक लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए का तो कैपिटल लगेगा। बोले यार इतना तो नहीं है अपने पास, पचास हजार से हो जाएगा क्या? तो जब पैसा आप दे रहे हैं तब आपकी मानसिकता ऐसी है कि भाई कम से कम पैसा लगाऊं, और जब लेने की बात आ रही है तो आप अनरिजनेबल चीजें मांग रहे हैं, तो रेत में से तेल निकालने जाओगे तो निकलेगा थोड़े, आपके हाथ में से खून निकल सकता है। तो ध्यान इस बात का रखना, मेरी डिमांड है अगर वो रिजनेबल होगी तो पूरी होगी, अनरिजनेबल है तो जो आपके हाथ का है वो भी चला जाएगा। तो ध्यान क्या रखना है आपको, शुरुआत करो इक्विटी कैश के साथ में। मतलब मैं कोई भी नई चीज में जाऊं, भले ही मैं दुनिया का किंग हूं किसी बिजनेस में, लेकिन नई चीज में जाऊंगा तो मुझे जानना पड़ेगा। जब आपको पता है ना कि अंबानी जी वेजिटेबल्स में भी आए थे और वो इतने बड़े दुनिया के सबसे बड़ा बिजनेस होता है ऑयल एंड गैस, और उसके किंग है वो, लेकिन अगर उनको इसके वेजिटेबल के बारे में नहीं पता है तो उनको सीखना पड़ेगा। सारा पैसा होते हुए और सारी दुनिया की काबिल लोगों को वो हायर करने के बाद में भी उसमें सफल नहीं हो पाए, ये पॉसिबिलिटी होती है। दोबारा उनको सीख के फिर से आना पड़ेगा और फिर जब आएंगे तो वो सफल हो जाएंगे। मतलब कई बार लोग कोई बड़े-बड़े बिजनेस से आते हैं, कोई बड़े-बड़े जॉब से आते हैं, किसी की दो लाख ढाई लाख सैलरी है, तो ढाई लाख सैलरी इसलिए नहीं है कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे पैसा बर्बाद करते रहें। आपका अगर पांच करोड़ का टर्नओवर किसी और बिजनेस में है या पचास करोड़ का टर्नओवर है, तो इसलिए नहीं है कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे आके पैसा बर्बाद करें। आपके पास इतनी कैपेबिलिटी है तो आपके अंदर तो पेशेंस होना चाहिए। तो मैंने एक किस्सा बताया भी था आपको, एक वीडियो है हमारा, कि कैसे एक बहुत बड़े व्यापारी ने, बहुत बड़े बिजनेसमैन ने, डिस्ट्रीब्यूटर ने एक एक एल एन टी के शेयर से शुरुआत की और एक साल बाद वो आदमी एक दिन में एक लाख दस हजार रुपया बनाया। तो बड़े लोग छोटे कदम समझ पाते हैं, छोटे लोग बड़ी-बड़ी छलांगे लगाते हैं। तो ये जो बात कर रहा हूं मैं कि कभी भी कोई काम करना हो ना, भले मैं बोल रहा हूं कोई और बोल रहा है, पैसा तो आपका है ना, तो हमारे बोलने से आप में भरोसा नहीं आ जाएगा। जब कई बार लोग बोलते हैं, हम बताते हैं, टिप देते हैं, हैंड होल्डिंग सपोर्ट देते हैं, बोले सर आप बता ही रहे हैं तो फिर डरने की क्या बात है, हम ले लेते हैं, दो लॉट ले लें, चार लॉट ले लें। अरे एक डिप आएगा तब आपको उसकी झेलने की ताकत है क्या? हमने जो कहा है वो तो चलो हो ही जाएगा, बीच में एक गड्ढा आएगा, आप उस गड्ढे में गिर के उठोगे नहीं तो क्या होगा? इसलिए हमेशा क्या करना, छोटी क्वांटिटी पे पहले प्रयोग करो, और जब वो प्रयोग आपके अंदर रिजल्ट दिखाने लगे, और सबसे ज्यादा कब मिलेगा आपको आत्मविश्वास? आप माइनस में चले गए, आप गलत दिन में फंस गए, और उस दिन आप माइनस होके उसको धीरे से प्लस करके और एक अच्छे प्लस पे बाहर निकलते हो, तब आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है कि अब साला कैसा भी मार्केट होगा हम संभाल लेंगे, अब हमने तरीका सीख लिया। चौथा होता है next trade just after booking profit. जब भी प्रॉफिट बुक करेंगे तो तत्काल ही आप अगला ट्रेड डाल देते हैं, ये चौथी सबसे बड़ी गलती है। या फिर आपको लॉस हुआ तो रिकवर करने को तत्काल ट्रेड डाल देंगे।
लॉस को हम ऐसे समझते हैं कि यार अभी कवर नहीं हुआ तो फिर क्या होगा, कल तो बाजार बंद हो जाएगा, कल से तो दुनिया में प्रलय आने वाला है। तो इस चक्कर में क्या होता है कि बाजार बुरा है, है ना, ये बहुत उलझा हुआ है, ठीक ढंग से चल नहीं रहा है, वोलेटाइल है, रेंज बाउंड है, कितने दिन तक, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, उसके बाद तो क्लैरिटी आ सकती थी। ले आपको लॉस हो गया तो आपको डरना चाहिए था कि भाई मेरे पचास हजार में से दस हजार चले गए, अब मेरे पास चालीस हजार रुपए बचे हुए हैं, अब इसमें से मैं खो नहीं सकता क्योंकि ये कैपिटल खो गई तो फिर काम कैसे करूंगा। जल्दी कुछ नहीं है। अगर ये पचास हजार रुपए की मैं एफडी कर देता तो ग्यारह बारह साल में एक लाख होता, तो मैं अगर रोज का सौ रुपया कमाऊंगा तो भी उससे तीन गुना ज्यादा होगा। ये कैलकुलेशन दिमाग में डालना बहुत जरूरी है कि हम ऐसे ही जल्दी में लगे रहते हैं क्योंकि पूरी दुनिया भाग रही है। तो मैं आपसे ये कहूंगा कि कोई भी बड़ा लॉस या प्रॉफिट होगा तो तत्काल दूसरा ट्रेड डालने की गलती कभी मत करना। एकदम से अगर आप दूसरा ट्रेड डालेंगे तो वहां पे आप हड़बड़ी में, इंपल्स में डिसीजन ले रहे हैं। हम जो ये स्ट्रेटेजी लॉन्च कर रहे हैं इसमें क्या हो रहा है कि आप पूरे दिन आराम से चीजें देखते रहते हैं। आप सुबह दस बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे, एक बजे, दो बजे, ढाई बजे कोई ट्रेड नहीं कर रहे। जब सारे इंट्राडे वाले सौदे स्क्वायर अप हो गए तब जाके तीन दस, तीन पंद्रह पे आपने देखना शुरू किया। अब तीन पंद्रह से जो स्टॉक चलना शुरू करते हैं वो फिर नीचे आए और आपको धोखा दे, इसके चांसेस बहुत कम होते हैं। उसके बाद भी हम सारे स्क्रीनर से बेस्ट सात आठ स्टॉक निकाल के आते हैं और उसमें से भी तीन सत्ताईस तक जो सबसे अच्छा मेंटेन कर रहा है उसमें फिर सही तरीके से पोजीशन बनाएंगे हेजिंग करके। वो हेजिंग कैसे करना है एक डिटेल बात है जो ऐसे नहीं समझाई जा सकती, तो मैं उसको स्ट्रेटेजी में समझाता हूं। तो आपको हमेशा कोई भी बड़ा प्रॉफिट या लॉस होगा उसके बाद गैप लीजिए, क्योंकि गैप आप उस प्रॉफिट को या लॉस को दोनों को पचा लोगे और फिर आगे जो भी कदम उठाओगे वो फिर से मजबूती भरा होगा, समझदारी से भरा होगा। फिर अगला है jump in option volume after profit और loss, not knowing complex weekly changing option behaviour. देखिए ऐसा होता है कि जैसे आपने ऑप्शन में कहीं लॉस हो गया तो लॉस में आदमी को डरना चाहिए, लेकिन लॉस में आदमी गुस्से गुस्से में और दुस्साहस करता है। दुस्साहस मीन्स ऐसा हो गया कि अब नुकसान हो गया दस हजार का, तो इंसान सोचता है यार पांच हजार शेयर लेके दो रुपए ऊपर निकाल दूंगा, दस हजार मिल जाएंगे। अब उसको भले आदमी को ये नहीं पता कि जब पांच सौ शेयर में मुझे इतने नुकसान हो गए हैं तो पांच हजार में मेरा क्या हो सकता है। तो वो पांच हजार शेयर पांच रुपए नीचे बिक जाते हैं। आप गए थे दस हजार का लॉस कवर करने, वो हो गया थर्टी फाइव थाउजेंड। टेन थाउजेंड से सीधे कहां पहुंचे? थर्टी फाइव थाउजेंड। क्यों? क्योंकि आपको लॉस कवर करने की जल्दी थी। तो फिर लॉस कैसे कवर करना चाहिए? लॉस टुकड़े टुकड़े में कवर करना चाहिए। दस हजार रुपया माइनस हो गया ना, तो अब आप समझ लेंगे कि भाई मेरे पास तो बड़ा स्टॉप लॉस लेने का भी पैसा नहीं है।
अब तो मुझे बहुत धीरे-धीरे खेलना पड़ेगा। खेलना शब्द क्यों बोला, मैं क्रिकेट से रिलेट कर रहा हूं। वैसे ट्रेडिंग के लिए खेलना शब्द मुझे कभी समझ नहीं आता, अच्छा नहीं लगता, गलत है वो। लेकिन क्रिकेट में ऐसा होता है ना कि जब आप विकेट खो देते हैं तो आप एक-एक रन निकालते हैं, फिर चौके छक्के नहीं मारते। अभी विकेट बचा के डेढ़ सौ, वन फिफ्टी, टू हंड्रेड के पार जाएंगे, उसके बाद चौके छक्के मारेंगे। ये एनालॉजी मैं आपको बताना चाह रहा था। तो जब आपको नुकसान हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए? छोटे-छोटे स्टॉप लॉस लेना शुरू करो, छोटा-छोटा प्रॉफिट आने दो, वो छोटा सा प्रॉफिट आपका कॉन्फिडेंस वापस लाएगा, आपका बैलेंस वापस लाएगा। और उस किसी दिन अचानक से दस हजार में से आपने सोचा दो दो हजार करके पांच दिन में कवर कर लूंगा, तो पता लगा तीसरे ही दिन दो हजार, तीन हजार, सात हजार, ये आ गया पैसा वापस। पर ये सब क्यों आया? क्योंकि आपको जल्दी नहीं थी। जल्दी का काम शैतान का। तो आपको वॉल्यूम पे जंप नहीं करना है, जब भी आपको नुकसान होगा आपको वॉल्यूम कम करना है, बढ़ाना नहीं है। फिर <clears throat> conclude a formula with limited observation. आज दुनिया में सबसे बड़ी परेशानी, सबसे बड़ी, सिर्फ मार्केट की बात नहीं कर रहा हूं, पूरी जिंदगी की बात कर रहा हूं। हर आदमी का पेशेंस हो गया खत्म। तो आप उसको कहीं नहीं जाओ, कुछ बात समझाने जाओ, वो आपकी आधी बात सुनेगा और बोलेगा हाँ हाँ हाँ, आ गया आ गया आ गया समझ में, बस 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 पकड़ लिया पकड़ लिया, बात पकड़ में आ गई। तो we are jumping to conclusion. बहुत जल्दी हम कंक्लूजन पे चले जाते हैं कि अरे हाँ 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 बस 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 हो गया हो गया। आधी बात सुन सुन के जाते हैं तो सब अभिमन्यु बन जाते हैं। चक्रव्यूह में घुसना सबको आता है, बाहर निकलना आता नहीं है। क्या जल्दी है आपको कंक्लूजन पे जंप करने की? तो एक बार किसी ने एक बार ऑप्शन में कोई कॉम्बिनेशन बनाया कॉल पुट का और एकदम से समझो टाटा स्टील भागा या कोई दूसरा शेयर भागा और आपको दिखा कि आपके कॉल पुट का कॉम्बिनेशन में जो पैसा लगाया था फोर्टी थाउजेंड वो हो गया सिक्सटी थाउजेंड। अब उनको लगा कि यही तो है फॉर्मूला, ऊपर जाए तो फायदा, नीचे जाए तो फायदा, नुकसान तो कहीं होगा नहीं, क्यों आप तो जल्दी में हो, तो दूसरी कोई संभावना देखने की फुर्सत थी नहीं आपको। अगले महीने आपने फिर तीन लॉट में पोजीशन बनाई। अब इस बार न तो तेजी आई न मंदी आई, बाजार हो गया रेंज बाउंड। और रेंज बाउंड होने की वजह से जो दो लाख रुपए आप पोजीशन बना के बैठे थे वो सरकते सरकते ढाई लाख रह गया, पचास हजार रुपए माइनस हो गए। अब ये क्यों हुआ? क्योंकि मैंने लिमिटेड ऑब्जर्वेशन में एक फॉर्मूला बना डाला। एक बार मैंने ट्रेड किया, एक हालात में मैंने बाजार को देखा और मैं, मैंने कहा कि बस हो गया, तैयारी हो गई, सब समझ गए, अब कुछ समझना बाकी नहीं रहा। और आप एकदम वॉल्यूम बढ़ा के और उस फॉर्मूले पे स्केल अप करने लगे अपनी ट्रेडिंग को, तो मर जाओगे ना। तो इसलिए दोस्तों जल्दी नहीं करना। मैं हमेशा कहता हूं हर बिजनेस में पहले समय लगाइए, पैसा बाद में लगाइए। अगर आपके पास पांच लाख है तो मैं कह रहा हूं पांच लाख मत लाइए, पचास हजार लेके आइए ना, साढ़े चार लाख घर में रखो।
वो पैसे को। और ये भी मत सोचो कि और उसका एफडी का ब्याज, एफडी का ब्याज जितना मिलता है पांच साल में दस साल में, उतना तो छह महीने में आपको मिल जाएगा। छह महीने उसको पड़ा रहने दो और सीखो, समझो, प्रयोग करो। तो पैसे को हाथ में खाली रखना जिसने सीखा उसका पैसा बहुत तेजी से भागता है। बल्कि मैं तो जिंदगी में बोलता हूं कि जो इंसान खाली रहना सीख जाएगा वो सुपर फास्ट ट्रेन में चढ़ पाएगा, और जो जो इंसान खाली नहीं रहना चाहता वो आधे घंटे पहले कोई लोकल ट्रेन डब्बा आई होगी उसमें चढ़ जाएगा, क्योंकि उसको चलते रहने का चस्का है, उसको इस बात की परवाह ही नहीं कि भाई मैं किस गति से चल रहा हूं। तो इस बात का ख्याल रखना दोस्तों कि आपको कंक्लूजन पे जंप नहीं करना है, ठीक है? कोई फॉर्मूला नहीं बनाना है जल्दी से, पहले एक बराबर टाइम लो। क्यों टाइम लेने की जरूरत है? क्या निफ्टी और सेंसेक्स का बिहेवियर एक जैसा होता है? आपने ऐसा नहीं देखा कि निफ्टी 11,000 से 12,000, 12,000 से 13,000 हो गई झटके में, 13,000 से 15,000, 15,000 से 16,000 हो गई। और फिर क्या आपने ऐसा नहीं देखा कि 15,400 से 16,000 के बीच में तीन महीने तक घूम रही है, ना तो इधर जा रही ना उधर जा रही है, ये भी देखा आपने? फिर क्या आपने ये भी देखा होगा कि 50 पॉइंट निफ्टी का मूवमेंट दिन भर में आया और दिन खत्म हो गया। चलो निफ्टी में नहीं आया पर किसी स्टॉक में तो ये हाल देखने को मिल ही सकता है कि वहीं के वहीं टाइट रेंज में ही वो घूमता रहा, कोई मूवमेंट ही नहीं। पहले जो मूवमेंट आप देख रहे थे वो मूवमेंट पता नहीं कहाँ चला गया। जैसे आईटीसी की बात कर लो, आईटीसी लोगों ने 170, 175 में लिया था और वो 230 झटके में चला गया था। अब वो 230 देखने के बाद में छह महीने से लोग इंतजार कर रहे हैं कि वापस 230 कब होगा, वो नहीं हो रहा है। इसको कहते हैं टाइट रेंज बाउंड मूवमेंट। इसका मतलब बाजार के चार मूड होते हैं, एक खतरनाक तेजी, वेरी बुलिश, क्लियरली बुलिश, फिर होता है वेरी बेरिश, क्लियरली स्ट्रॉन्ग बीमेंट, मतलब लुढ़क रहा है, लुढ़क रहा है, लुढ़क रहा है। एक होता है टाइट रेंज बाउंड, मूवमेंट ही नहीं है। और एक होता है वोलेटिलिटी। ऑप्शन के लिए तो वोलेटिलिटी भी खतरनाक है कि बाजार चलता तो है, रोज सौ पॉइंट निफ्टी प्लस और माइनस हो रही है, लेकिन धीरे धीरे आपके ऑप्शन की प्रीमियम खत्म होती चली जाती है। तो ठीक है दोस्तों, बात क्या कही मैंने कि कंक्लूड कर लेते हैं एक फॉर्मूला का और उस पर काम करने लग जाते हैं। इसके बाद अगली मिस्टेक यह है कि कंफ्यूजन होता रहता है आपको इंडेक्स और स्टॉक के बीच में और इंस्ट्रूमेंट्स के बीच में। इंस्ट्रूमेंट किसको कहा जाता है? आप इक्विटी कैश में काम कर रहे हैं, ये एक इंस्ट्रूमेंट है। आप ऑप्शन में काम कर रहे हैं तो स्टॉक ऑप्शन, इंडेक्स ऑप्शन, मतलब डीएलएफ, आईसीआईसीआई के कॉल पुट, रिलायंस के कॉल पुट, ये तो हो गए स्टॉक ऑप्शन। और फिर निफ्टी बैंक निफ्टी के कॉल पुट, ये हो गए इंडेक्स ऑप्शन। या फिर आप सोच रहे हैं कि यार ऑप्शन में कहीं प्रीमियम आपकी गल गई तो आपको लगा इससे तो निफ्टी बैंक निफ्टी का फ्यूचर ही अच्छा है। फिर निफ्टी बैंक निफ्टी के फ्यूचर में कुछ दिन आपको पैसे मिल रहे थे, मूवमेंट आ रहा था, फिर अचानक से निफ्टी बैंक निफ्टी बहुत रेंज बाउंड हो गई। तो निफ्टी बैंक निफ्टी तो वहीं घूम रही है, लेकिन कई सारे स्टॉक में बहुत बड़े-बड़े मूवमेंट आ रहे हैं। लेकिन अभी हमने कसम खा रखी है कि हम तो निफ्टी बैंक निफ्टी के फ्यूचर में ही काम करते हैं।
तो ये जो कस्में खाने का काम है ना, यहाँ नहीं चलता। ट्रेडर को होना चाहिए बहुत लचीला। ट्रेडर इस तरह का होना चाहिए जो बाकी लोगों को फंडे दे रहा हो कि अभी बाय कर लो, बाय कर लो, बाय कर लो, बाइंग बहुत है, और जैसे ही बाजार पलटे तो वो सबसे पहले शॉर्ट सेलिंग कर ले और बाद में लोगों को समझाए कि भाई जब भी बाजार पलटे तो मैं, मैं क्या राय रखता हूं मायने नहीं रखता, मेरी इच्छा, मेरा अटैचमेंट वो मायने नहीं रखता। जैसे आप कहते हैं ना कि मुझे, मुझे D L F, I C I C I इसमें काम करना अच्छा लगता है, मैं तो निफ्टी बैंक निफ्टी में काम करता हूँ। नहीं, वहां जाओ और देखो कि अभी मूवमेंट कहाँ है। अगर दिख रहा है निफ्टी बैंक निफ्टी में मूवमेंट नहीं आ रहा अभी, तो स्टॉक्स में मिड एंड स्मॉल कैप में बहुत मजा है, तो उधर ट्रेड करो। अगर आपको पता लगे मिड एंड भी खतरा हो गया तो लार्ज कैप में ट्रेड करो। जैसे अभी मिड एंड स्मॉल कैप में सेलिंग आ रही है तो अभी आपको लार्ज कैप में निफ्टी हंड्रेड में ज्यादा ध्यान देना है दोस्तों। तो ये हम लोग कोशिश क्या करेंगे, अभी फ्यूचर एंड ऑप्शन में शुरुआत का, काम करेंगे आप निफ्टी हंड्रेड के साथ में, क्योंकि उनके ऑप्शन में भी अच्छा वॉल्यूम होता है। नहीं तो ऑप्शन में अच्छा वॉल्यूम नहीं होगा तो हेजिंग कैसे करेंगे भाई? आपने कोई फ्यूचर खरीदा, साथ में पुट खरीदा, तो उसमें वॉल्यूम होना चाहिए ना। तो ये सारी बातें डिटेल में समझेंगे आप, सारा कारण समझेंगे तभी आप उसको फॉलो कर पाएंगे, है ना जी। तो क्या होता है कि हमको ब-, हमेशा से कुछ रूल्स बता दिए बचपन से कि ईमानदारी, मेहनत, सच, ये करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, इसके पैर छूना चाहिए। हमको उसका रीजन नहीं पता था। तो रीजन नहीं पता होने से हमको लगा हटाओ जाने दो, ये सब बेकार बातें हैं। जैसे जैसे आप बड़े हुए, दुनिया में गए, पर फिर आपको ये समझ में आने लगा कि यार वो वाला जो रिचुअल था, वो वाली जो ची-, बताई ब-, थी बात, उसका फायदा कहाँ है। जब वो फायदा आपको समझ में आ जाएगा फिर आप उसको कभी नहीं छोड़ोगे। इसलिए मैं कहता हूं हर एक चीज का एक वैज्ञानिक कारण होता है। वो कारण जब तक आप समझ नहीं लेते तब तक आप उस चीज को निभा नहीं सकते, क्योंकि निभाते वक्त आपको बहुत तकलीफें उठानी पड़ती है। बीच-बीच में ऐसे दौर आते हैं कि आपको लगता है कि आप गलत रास्ते निकल आए हैं। अब इंडेक्स के बीच में, स्टॉक के बीच में, ऑप्शन के बीच में, फ्यूचर के बीच में आप कंफ्यूज होते हैं, वो कंफ्यूजन खत्म हो जाना चाहिए। ये बात होगी समझ के साथ, है ना। तो यहाँ पे मैंने क्लियर बताया है कि जिसके पास तीन चार लाख की कैपिटल है वो तो स्टॉक फ्यूचर को हेजिंग के साथ लेके जाएगा, भले कॉलर पोजीशन बना लेगा। और दूसरा जिसके पास कैपिटल इतनी नहीं है, तीन लाख, प-, पचास साठ हजार, सत्तर हजार है, तो वो क्या करेगा, वो ऑप्शन का कॉम्बिनेशन बना के जाएगा। कोई कहे कि सर मेरे पास तो इससे भी कम कैपिटल है, मेरे पास तो बीस हजार ही है, तो फिर इक्विटी कैश में एक्सपेरिमेंट करेगा, लेकिन फ्यूचर एंड ऑप्शन की तैयारी तो वो कर ही रहा है। मतलब आप एक छोटे सी, आज जेरोधा का नाम सुनते हैं ना आप, वो एक इंडिविजुअल ट्रेडर थे और ट्रेडिंग में उन्होंने कई सारी, फिर उसके बाद में रिलायंस मनी का डिस्ट्रीब्यूटरशिप या ब्रोकिंग लिया, उसमें कई गलतियां की, पैसा बनाया, ये किया वो किया। वहां से उनको ये बात समझ में आई कि एक डिस्काउंट ब्रोकिंग फर्म को क्या-क्या सुधार करने चाहिए, और वो इन डेप्थ नॉलेज और वो समझ होने की वजह से, एक ट्रेडर होने की वजह से, ट्रेडर जो कि लॉस मेकिंग था बहुत समय तक, उस वजह से उनको ये बात समझ में आई कि क्या-क्या चीजें हैं जो होनी चाहिए। तो इसलिए दोस्तों जो छोटे-छोटे कदम आप उठाते हैं ना, वो कल को एक बड़े कदम की तैयारी कर रहे होते हैं। अगर आप बीच में रुकेंगे नहीं, कंफ्यूज नहीं होंगे और दुनिया पे भरोसा करने के बजाय अपनी बुद्धि, अपने विवेक पे भरोसा करेंगे, तो दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती। कभी-कभी हम क्या करते हैं, लोगों की बात तो सुन लेते हैं कि वो हमको रोक रहे हैं ट्रेडिंग से, वो हमको रोक रहे हैं स्टॉक मार्केट में आने से, कमोडिटी से, करेंसी से, क्रिप्टो करेंसी से। लेकिन जब उनसे पूछ रहे हैं कि आप बताइए रास्ता कहाँ है, कहाँ पैसा लगा दें, तो उसका जवाब उनके पास नहीं है। उनको, उनको नहीं पता कि ये पांच परसेंट एफडी का रिटर्न है, ये इन्फ्लेशन का जवाब कैसे देगा। तो अगर कोई ये कहे कि नहीं एक काम करो, अपना सारा पैसा यहाँ मत डालो, रिस्क है, बात समझ में आती है। लेकिन कोई कहे इसको हाथ ही मत लगाओ, तो ये बात कैसे समझेंगे? हमारे पास तो सॉल्यूशन चाहिए ना। आप अपनी कैपिटल का तीस परसेंट या पचास परसेंट लगा लो, बाकी बाहर रखो, ये चलेगा। तो हमको हमेशा एक सॉल्यूशन माइंडेड, अ, अप्रोच रखना चाहिए। अब आठवां सबसे बड़ा मिस्टेक ये है कि हम कोई प्रॉफिट या लॉस का गोल नहीं बनाते। लॉस का लिमिट या गोल है ना, प्रॉफिट का गोल होना चाहिए, लॉस की लिमिट होनी चाहिए। लॉस की लिमिट कैसी कि एक दिन में लॉस अगर मेरा दो हजार रुपया हो गया और मेरी कैपिटल दो लाख है, अब मैं कुछ नहीं कर रहा, एक परसेंट दिया और किस्सा खत्म, अब मैं उसको खींचना नहीं चाहता, ठीक है। क्योंकि जैसे ही आप एक सिचुएशन से बाहर निकल तो दोबारा क्या करना है ये सोचने की समझ आपको है। आप इतने स्मार्ट, इतने होशियार, इतने अक्लमंद है, ये मुझे दावा है। कभी-कभी लोग बुरे समय में डाउट से भर जाते हैं, तो हमको अपनी बुद्धि पे भरोसा नहीं, लेकिन मैं आप सबके लिए स्टाम्प पेपर पे साइन करके दे सकता हूं कि हर इंसान अगर तसल्ली से बैठे और अपने आप को मौका दे तो दस दिन के अंदर वो ये बात समझ सकता है कि वो क्या गलत कर रहा था और क्या सही चीज उसको करना चाहिए। इसमें मदद किस चीज से मिलती है कि हम कभी-कभी आइसोलेटेड होते हैं, तो हम अपने पैटर्न में पूरे उलझे रहते हैं। तो बाहर की हवा जब आती है ना, आप खिड़की खोलते हैं, दरवाजे खोलते हैं, बाहर की हवा आती है, तो अंदर आपको बहुत सुकून मिलने लगता है ताजी हवा की वजह से। ऐसे ही ये जो छोटे-छोटे ट्रेनिंग प्रोग्राम हम बना के रखते हैं बड़े-बड़े टारगेट के लिए, इनका पर्पस क्या है? इनका पर्पस ये है कि आप जो चीज नहीं देख पा रहे अपने आप से, वो थोड़ा इन चीजों को देख के इस पे जब कसौटी पे कसोगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि हाँ यार, ये गलतियां तो हम भी करते हैं, इन गलतियों से हमको बचने की जरूरत है। अब <clears throat> आठवां मिस्टेक मैंने बताया कि आप प्रॉफिट के गोल्स और लॉस की लिमिट सेट करके नहीं रखते। तो ऐसा हुआ कि दो हजार रुपए कमाने के लिए फ्यूचर में गए थे, क्या आ गया तो वेट करने लगे, तो चालीस हजार रुपए माइनस करके बाहर आ रहे हैं। क्या रिस्क रिवार्ड रेशो है आपका? दो हजार कमाने के लिए एंट्री की थी तो चार हजार देके बाहर आ जाते, वन इज टू टू भी हम झेल लेते, ये वन इज टू ट्वेंटी कहां से झेलेंगे? तो इसलिए हमेशा ध्यान रखना कि कितना कमाने के लिए कितना रिस्क ले रहे हो। ये सिंपल सा कैलकुलेशन आपको एक अच्छा ट्रेडर बना सकता है। आप ऐसे ऐसे सवालों के जवाब ढूंढने जाते हो जो सवाल आपके लिए नहीं है। कोई पूछता है सर ये टाटा स्टील कहां तक जाएगा, सर ये नीचे आएगा पे लेगा।
मैं कह रहा हूं कि अगर ये नीचे आया तो सपोर्ट तोड़ के आपका एसएल भी हिट कर सकता है। आप तो ये देखिए ना कि मेरी कैपिटल इतनी है, मैं इतना रिस्क ले सकता हूं। तो आज के दिन अगर टाटा स्टील में बहुत अच्छा वॉल्यूम आ रहा है, बहुत दिनों के बाद रिवर्सल आया है और इसका एलटीपी अभी हाई के करीब मेंटेन कर रहा है, तो मैंने टाटा स्टील में एक पोजीशन बनाई और 200 शेयर में चार रुपए का स्टॉप लॉस रख दिया, आठ सौ रुपए का मेरा रिस्क है, बात खत्म। मैं क्यों जमाने भर की रामायण सुनने जाऊं? और अगर वो एसएल हिट हो गया और दोबारा वो वापस नीचे जाके भागने लगा तो मैं एक बार और चार रुपए का स्टॉप लॉस ले लूंगा, तो 800 और 800 1600 रुपए का रिस्क लेने की मैंने प्रोविजन बना रखी है। इस दौरान अगर मुझे टाटा स्टील के बजाय उससे बेहतर कोई ऑप्शन मिलने लगेगा तो मैं उसके बारे में भी सोचूंगा, क्योंकि ट्रेडर को, ट्रेडर को तो ये देखना चाहिए कि अभी अपॉर्चुनिटी बेटर वाली कहाँ पे है, वो कहाँ से आएगी। क्योंकि जितना जितना आप स्टडी करते जाएंगे ना, उतना उतना आपके डिसीजन रिफाइन होते जाएंगे। जैसे अभी हम इतने आसानी से चीजें बोल देते हैं, तो उसका कारण ये है कि 20 सालों में लगातार चीजें देखते देखते कई चार्ट तो हमारे दिमाग में यहाँ छप चुके हैं, कई स्टॉक्स के बारे में कई बार जान चुके हैं कि म्यूचुअल फंड एफआईआई के पोर्टफोलियो में सबसे पहले ये लिए होते हैं। कई मीडियम स्मॉल कैप देख के लग जाता है कि यार ये, ये, ये 50 की लिस्ट में से 4-5 ये, ये बहुत अच्छे स्टॉक्स हैं, ये उतने अच्छे नहीं है। क्यों? क्योंकि वहां पे पोर्टफोलियोज में ये बार-बार दिखते हैं। तो ये सब क्या है कि आप जो 100 बातें पढ़ते हो उसमें से 90 बातें तो भूल जाते हो, 10 बातें मुश्किल से याद रहती है। ये जो रह जाता है ना इन्फॉर्मेशन, इसी को कहते हैं अनुभव। तो ये अनुभव धीरे-धीरे आपका बढ़ता जाने वाला है, लेकिन आपकी जरूरत क्या है? जरूरत यह है कि सही स्टार्ट लें। लोग ट्रेडर इन्वेस्टर कोई बहुत आगे तक जाके फेल थोड़ी होते हैं। 3 महीने से 6 महीने के अंदर ट्रेडर इन्वेस्टर बाजार से बाहर हो जाते हैं, मतलब मेंटली बाहर हो गए। हो सकता है कि कोई शेयर खरीद के रखा 2 साल से लेके बैठे हुए हैं, पर अंदर ही अंदर वो सोच चुके हैं कि भाई एक बार ये भी खत्म, अब मैं कभी इन्वेस्टमेंट नहीं करूंगा। तो मेंटली वो तय कर चुके हैं कि अब मुझे ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट करना ही नहीं है, क्योंकि उन्होंने स्टार्ट गलत कर लिया। तो ध्यान रखना दोस्तों, स्टार्ट बहुत बड़ी चीज होती है। हम, हमारी प्रॉब्लम सिर्फ इतनी सी है कि हम आम तो खाना चाहते हैं लेकिन बोते नीम है, और नीम भी कोई बेकार की चीज नहीं है, लेकिन अभी आप आम चाहते हैं तो फिर आपको आम ही बोना पड़ेगा ना। तो ऐसे ही आपको तैयारी करनी चाहिए कि आप अगर दस हजार रुपये पर डे कमाना चाह रहे हैं तो एक हजार रुपये पर डे तैयारी में लगा दीजिए। अगर आप पांच हजार रुपये पर डे कमाना चाहते हैं तो पांच सौ रुपये पर डे तैयारी में लगा दीजिए। अगर आप हजार रुपये पर डे कमाना चाहते हैं तो सौ रुपये पर डे दस परसेंट तैयारी में लगा दीजिए। इसमें कौन सा सवाल करने की बात है। <clears throat> तो नवा सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है? Paying huge fee before actual training.
असली ट्रेनिंग से पहले ही लोग बड़ी फीस अदा कर देते हैं और बाजार इतना जालिम है कि ये बताता नहीं फीस लेगा कितनी। तो एक एक चीज सिखाने में कई बार पचास पचास हजार रुपए ले लिए। एक नया नया व्यक्ति आया, उसको इक्विटी कैश में काम कर रहा था, इन्वेस्टमेंट का मन बना के आया था। जब वो टर्मिनल पे पहुंचा तो वहां पे कुछ लोग 500-500 शेयर ले रहे थे। 500 शेयर 5 मिनट बाद बिक गए, उनको 3000 रुपए मिल गए। आदमी को लालच आया, उसने कहा ये क्या है? बोले ये इंट्राडे है। तो इक्विटी कैश में वो इंट्राडे करने लगा। फिर वहां पे डीलर के पास खड़ा था, बाकी लोग आए, किसी ने कहा आज मेरे को 25,000 मिल गए। बोले आप ऐसा क्या करते हो? मैं फ्यूचर लेता हूँ। फिर डीलर ने या ब्रोकर ने बताया कि फ्यूचर आप भी ले सकते हो। बोले कितने पैसे चाहिए? बोले कुछ नहीं, लाख रुपए मार्जिन में काम हो जाएगा। पूरा पहले तो मार्जिन कम थे, अभी थोड़े बढ़ गए हैं। तो लाख रुपए के मार्जिन पे उनको फ्यूचर दिला दिया। फ्यूचर 4 रुपए पर बिका तो पता लगा कि अरे ये तो 8,000 रुपए आ गए, मजा आ गया, तो सबसे मजेदार चीज है। आदमी सोचने लगा कि यार जब फ्यूचर में इतना पैसा मिलता है, इतना कम पैसा लगा के, तो सब लोग फ्यूचर क्यों नहीं करते? क्योंकि अभी पूरी बात पता नहीं है ना। अब जिस दिन बाजार पलटा, 3 महीनों के अंदर एक बार बाजार पलटा, फ्यूचर आप 2 महीने तक करते रहे और आपने धीरे धीरे करके लाख रुपए कम, एक बार बाजार पलटा और सीधा वो फ्यूचर 10% नीचे चला गया। अब जो नुकसान हो रहा था वो 2.5 लाख रुपए का था। तो दोस्तों इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि सीखने के पहले जो होशियारी करते हैं लोग, मतलब ये बड़ी ही सिंपल सी बात है कि आप देखो डेवलप्ड कंट्रीज में सर्विसेज के पैसे देते हैं लोग। आपको ये सोच के ताजुब होगा कि इंश्योरेंस मुझे कितने का लेना चाहिए, मेरी नेटवर्थ के हिसाब से मैं कौन सा इंश्योरेंस लूं, हेल्थ इंश्योरेंस ये वो सब, जाके एक एडवाइजर को वो पैसा देते हैं। और इंडिया में क्या हाल, इंडिया में एडवाइजर से ये कहा जाता है कि पहली किश्त हमारी आप भरोगे, और वो आपके पीछे पीछे हाथ जोड़ के दौड़ता है। लेकिन दिक्कत क्या होती पता है, अगर आप उससे पहली किश्त भरवा रहे हो, आप इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट उससे करवा रहे हो, तो आपको ऐसा प्लान देगा कि आने वाले 11 महीनों में उसको जम के कमीशन मिले। वो आपके फायदे की बात नहीं होगी। हमेशा ध्यान रखना कि दुनिया की कोई भी टिप, कोई भी एडवाइस फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं होती। आपको लगती फ्री ऑफ कॉस्ट है, जो फ्री दिख रही है वो सबसे महंगी है, और जो आप पैसा देके ले रहे हो वो अभी आत्मा कांपेगी आपकी। और उसका कारण ये नहीं कि आप कंजूस है, उसका कारण शायद ये भी नहीं कि आपसे डिसीजन नहीं हो रहा है, कारण ये है कि पीछे बहुत सारी ऐसी घटनाएं हो गई कि आप कंफ्यूज हो गए, आपको ये भरोसा ही चला गया है कि अब यहाँ पे कुछ बेहतर हो सकता है। तो एक छोटा सा कदम उठाने में भी आपको डर लगता है। उसके बावजूद डेली आप स्क्रीन के सामने जाते हो, नाना करते करते पता नहीं कब फ्यूचर या ऑप्शन में पोजीशन बना लेते हो, नाना करते करते पता नहीं कब दस पंद्रह हजार रुपए माइनस हो जाते हो। फिर भी अगर आपसे कोई कहे कि चलो एक 6300 का 10 स्ट्रेटेजी का कोर्स है या 1 लाख रुपए 6 महीने का ट्रेनिंग है, तो आदमी कहेगा अरे बाप रे इतना पैसा किसके पास है।
तो ये धोखा नहीं हो जाएगा? धोखा हो जाएगा। देखिए, ये तो मैं यहाँ स्टॉक मार्केट का एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मैं आपको इससे बड़ा एग्जाम्पल देता हूँ हमारी आम जिंदगी से। इंडिया में हर व्यक्ति अपनी जिंदगी भर की कमाई एक शादी में लगा देता है। 15-20 लाख रुपए से लेके 50 लाख 1 करोड़ रुपए शादी में खर्च करने का रिवाज वो तो और बढ़ता ही जा रहा है। और अगर उनसे कहा जाए रुपए की एक किताब खरीद लो, वो खरीद पाएंगे? नहीं खरीद पाएंगे। अगर उनको कहा जाए कि ये जो शादी का खर्चा है इसमें आपका बच्चा सिंगापुर में पढ़ के आ सकता है, ऑस्ट्रेलिया जाके पढ़ के आ सकता है, उसका फ्यूचर बन जाएगा, क्या आप ये डिसीजन ले सकते हैं? कितने लोग ले सकते हैं? तो यहां से अमीरी और गरीबी डिसाइड होती है। कुछ लोग ऐसे निर्णय लेते हैं जो उनको और आम इंसान बनाने में और गरीब बनाने में और ज्यादा धकेल रहे हैं। तो कुछ लोग इतना मुश्किल निर्णय लेते हैं जो आसपास कोई आदमी नहीं समझेगा कि ये क्या कर रहे हो, 5000 की किताब पागल है क्या? लेकिन वो आदमी समझ रहा है कि इस 5000 की किताब में एक आदमी की जिंदगी का पूरा नहीं हो सकता है उसने 5 लाख किलोमीटर की यात्रा की हो और पता नहीं रोज का खाने का खर्चा कितना आया होगा, लेकिन उसका निचोड़ मुझे सिर्फ 5000 रुपए में मिल जाएगा। ये बात कौन समझ पाएगा? जिसकी डेवलप्ड मेंटालिटी होगी। इसलिए रॉबर्ट टी कियोसाकी थे ना, रिच डैड पुअर डैड के लेखक, वो हमेशा कहते थे कि आप इन्वेस्टमेंट खरीदते हो कि लायबिलिटी खरीदते हो। और इन्वेस्टमेंट और लायबिलिटी का फर्क कैसे दिखता है? जैसे आपने कार खरीदी और कार आपके शौक के लिए, इससे आपके बिजनेस में कोई फायदा नहीं हो रहा, आपके पास कोई काम ही नहीं है, तो कार हो गई आपकी लायबिलिटी। वो 5 लाख की कार धीरे धीरे 3 की हो जाएगी। हर रोज अगर आप 500 रुपए का पेट्रोल खर्च करो तो साल भर में कितना पेट्रोल खा जाएगी, तो ये हो गई आपकी लायबिलिटी। लेकिन अगर उसी कार को आपने बिजनेस में यूज कर लिया और आपका बिजनेस वहां से 20% बढ़ गया तो कार हो गई आपकी असेट। तो ऐसे ही दोस्तों, आप जो भी नॉलेज यहाँ पे लेते हैं ना, कई बार लोग ये समझ नहीं पाते, सर 1 घंटे का वीडियो है, इसकी इतनी कीमत क्यों है? सर ये जो 2 मैसेज भेजते हैं, कई बार नए-नए लोग आते हैं, एडवाइजर उनसे पैसे मांगते हैं, तो बोले यार 2 मैसेज भेजने के पैसे लग रहे हैं, मेरे फोन पे तो रोज 500 मैसेज फ्री में आते हैं। लेकिन वो मैसेज किसी वैल्यू के नहीं है ना, वो कीमत कहाँ से तय होती है? इस मैसेज से क्या पैसा बन सकता है, इस नॉलेज से क्या पैसा बन सकता है, और पैसा मिनिमम कितना बन सकता है, उस हिसाब से आपको डिसीजन लेना पड़ता है दोस्तों। तो आपको समझ में आया कि रेंडम 10वीं सबसे बड़ी मिस्टेक कि रेंडम टिप्स को फॉलो करना, और कितनी सारी कैपिटल हमने कई बार खो दी, उसके बाद भी हम रेंडम टिप्स को फॉलो करते रहते हैं। फ्री ट्रायल, फ्री ट्रायल सबसे बोलते रहते हैं, फ्री ट्रायल मिलेगी सर, फ्री ट्रायल मिलेगी सर।
सर भेजा आपको, और उस फ्री ट्रायल को लेते लेते तीन साल में पता लगा आदमी ने दस लाख खो दिए, पर उसकी आँख नहीं खुल रही, उसको ये बात समझ में नहीं आ रही। वो कई बार ऐसे हंसता रहता है कि यार मैं अभी फ्री ट्रायल ले लेता हूँ किसी से दो तीन दिन, फिर इधर इससे अपन पैसा बना लेते हैं, फिर नए को पकड़ लेते हैं। पर भाई आपका तो पैसा ही खत्म हो रहा है, तो वो फ्री ट्रायल की आपकी होशियारी कहाँ काम में आ रही है? और वैसे भी मैं बोलता हूँ कि ट्रायल या टिप्स कहाँ काम में आएगी, अब तो नॉलेज ही काम में आएगा। जब तक आप खुद नहीं समझेंगे, खुद नहीं सीखेंगे, मुझे नहीं लगता आपको कोई सॉल्यूशन मिल पाएगा। कोई कितनी ही अच्छी टिप दे दे, कोई कितनी अच्छी एडवाइस दे दे, उस एडवाइस को इस्तेमाल करने की समझ, उसकी स्किल तो आपके पास होनी चाहिए ना। तो दोस्तों ये बात की हमने कि ये दस मिस्टेक्स हैं जो आपको बर्बाद करती है हमेशा के लिए। आपको एक चीज और देखनी है कि आज हमारा ऑफर क्या है। ये जो हम लॉन्च कर रहे हैं स्ट्रेटेजी, इसमें आप फ्यूचर खरीद के ले जाएँगे हेजिंग करके, अगले दिन निकाल देंगे आप उसको। अगर आपके पास तीन लाख कैपिटल है तो अंदाजा यह है कि तीन से पांच हजार रुपये पर डे आपको बनेगा। लेकिन खतरा कहाँ खत्म हो गया? दिन भर से कोई सेक्टर चला, कोई सेक्टर गिरा, कोई शेयर भागने लगा अचानक, कोई शेयर गिरने लगा अचानक, आपने कुछ नहीं किया, आप देख रहे हैं। यूरोप खुला, अचानक से बाजार में सौ पॉइंट निफ्टी गिर गई या पांच सौ पॉइंट सेंसेक्स गिर गया। कोई रिजल्ट आ गए, एकदम से तेजी आई, उसके बाद मंदी आ गई, आपने कुछ नहीं किया। आपने कब काम शुरू किया? तीन बज के दस मिनट के बाद देखना शुरू किया। पंद्रह मिनट तक जो स्क्रीनर्स हमने आपको बताए हैं जिसमें सारे मार्केट का निचोड़ निकल के आ जाता है, वहां से आपने देखा, आपने उनके चार्ट्स प्रॉपरली देखे, उसके बाद भी कॉल पुट लगा के उसकी हेजिंग की। अगर कैपिटल ज्यादा है तो फ्यूचर और ऑप्शन हेजिंग करके लेके गए, अगर कैपिटल ज्यादा नहीं है तो ऑप्शन की लेके गए। अगले दिन सपोज वो फ्यूचर गैप अप नहीं खुला, जो हम चाह रहे थे कि फायदा मिलेगा डायरेक्ट, तो गैप अप नहीं खुला, वो गैप डाउन खुल गया और वहां से लुढ़कने लगा, तो कैसे संभालना है उसको, ये भी हमने उसमें बताया। तो फ्यूचर को हम कैसे उसमें चर्निंग करेंगे, उसकी गिरावट का फायदा आज फिर उठाएँगे और कल वापस वो और फायदे के साथ ऊपर बिकेगा। मतलब चीजें ऊपर जा रही कि नीचे जा रही, ये कंट्रोल आपके हाथ में नहीं है। बाजार किधर जाएगा ये कंट्रोल दुनिया में किसी के हाथ में नहीं है। लेकिन मेरा पैसा किधर जाएगा, मैं कौन सी डायरेक्शन में खड़ा रहूँगा, ये कंट्रोल आपके हाथ में हो सकता है अगर आप उसको समझने की कोशिश करो तो। तो दोस्तों ट्वेंटी थाउजेंड का एक कोर्स रहेगा। ट्वेंटी थाउजेंड के साथ नॉर्मली थर्टी डेज का हैंड होल्डिंग देते हैं हम, इसके अलावा कुछ नहीं होता है। लेकिन अभी जो ऑफर है वो तो बहुत बहुत बड़ा है। अभी ऑफर ऐसा है कि हम पहले लॉन्चिंग में न के बराबर कॉस्ट में चीजें बांट देते हैं, फिर जब वो प्रोडक्ट बहुत फायदा देता है तो माउथ पब्लिसिटी भी करते रहते हैं, तो वेस्टेज नहीं होता, आपका वेस्टेज हमारा वेस्टेज बचता है और विन विन मॉडल बनता है, आप जीते हम जीते। तो उसमें होता क्या है कि बारह हजार रुपए में आप 45 डेज, लगभग दो महीने की टिप हैंड होल्डिंग सपोर्ट दे रहे हैं। 45 डेज में अगर मैं मिनिमम दो से तीन हजार रुपए पर डे पकड़ लूं, गई से गई हालत में, तो आप देख लीजिए क्या बात बनती है। एक से डेढ़ लाख रुपए का रेवेन्यू मॉडल बन जाता है। साथ में आपको फ्यूचर का टेन स्ट्रेटेजी का कोर्स मिल रहा है, फोर्टीन स्ट्रेटेजी का कोर्स है फ्यूचर का, उसमें अलग-अलग स्क्रीनर को डिटेल में कैसे इस्तेमाल करना है। अभी मैं उनका इस्तेमाल करने की बात आपसे नहीं कर रहा हूं, वो क्यों दिया गया है, क्योंकि सारी तरीके से फ्यूचर को स्टडी कर लें। इवन उसमें तो निफ्टी और बैंक निफ्टी के फ्यूचर का भी पूरा डिटेल है। तो वो सारा स्टडी करने के बाद में जब आप इस स्ट्रेटेजी को, इस अकेले एक घंटे की स्ट्रेटेजी को फॉलो कर, करेंगे तो आपका कोई हाथ नहीं पकड़ सकता, फिर आपको कोई रोक नहीं सकता। तो एक घंटे की ये स्ट्रेटेजी आप पहले क्या करेंगे, पहले ही दिन तीन बार देख लेना। एक घंटे की स्ट्रेटेजी तीन बार देखना मतलब हार्डली आपको तीन से चार घंटे लगेंगे ब्रेक्स के साथ में। पांच घंटे मान लेता हूं, घंटे का ब्रेक लेने के बाद फिर देख लो। क्योंकि कोई भी चीज जो आप सुनते हैं ना, पहली बार तो आपकी सिलेक्टिव लिसनिंग होती है, मतलब हम वही सुनते हैं जो हम सुनना चाहते हैं, और उसमें से बहुत काम की बातें जो आप में बदलाव चाहती थी वो बात आप टाल गए। फिर आपने दोबारा सुना, अब की बार जो पहली बार सुना है उसके अलावा भी कुछ सुनाई देगा। तीसरी बार सुनने में ऐसा हो जाएगा कि कोई बात पे आपका ध्यान गया कि यार ये बात बार-बार क्यों बोली जा रही है और इसका क्या इंपॉर्टेंस है। फिर आप उसकी कोशिश करेंगे और आपके पास सपोज जैसे फ्यूचर ट्रेडिंग कोर्स है तो उसको अलग-अलग एंगल से देखने पे उसकी गहराई बहुत समझ में आ जाती है। तो वो पूरा फायदा आपको मिलने वाला है दोस्तों। तो 6300 का फ्यूचर का ट्रेडिंग कोर्स 10 स्ट्रेटेजी वाला, 14 स्ट्रेटेजी वाला, वो तो मिल ही रहा है, साथ में ये एक स्ट्रेटेजी मिल रही है और दो महीने का हैंड होल्डिंग सपोर्ट मिल रहा है। ये सारा वैल्यू बनता है 43,000 और ये 43,000 का बेनिफिट सिर्फ 12,000 में आज, आज पहले 20 लोग आज रात को 12 बजे तक तो आराम से हो ही जाएंगे। अभी हमने 20 लोगों के लिए ये फिक्स किया है, अगर बहुत ज्यादा डिमांड या रिक्वेस्ट आएगी तो उस हिसाब से हम कैलकुलेट करके कोशिश करेंगे। हमारी कोशिश होती है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को अगर हमने बेनिफिट दे दिया तो ज्यादा से ज्यादा हमारी माउथ पब्लिसिटी होगी। कोई एहसान नहीं कर रहे, ये मॉडल्स हैं ऐसे जिनकी वजह से बर्बादी बचती है, जिससे आपका भी फायदा होता है, हमारा भी फायदा होता है। आपको पता है ना, मॉल्स आपको आजकल ऐसे ऐसे रेट में चीजें देने लगे जो आपने पहले कभी सोची नहीं थी। क्यों पॉसिबल हुआ? क्योंकि बड़े पैमाने पे आप करने दे रहे हैं, आप उसमें सपोर्ट कर रहे हैं, इसलिए आपको डीमार्ट में ऐसे ऐसे डिस्काउंट देखने को मिलते हैं जो पहले कभी आपने सोचे नहीं होंगे। जियो मार्ट में आपको ऐसे ऐसे डिस्काउंट देखने को मिलते हैं, है ना। ऑनलाइन आप बहुत सारी अमेजन पे चीजें देखते हैं तो आपको बड़ी-बड़े डिस्काउंट देखने को क्यों मिल रहे हैं? क्योंकि एक साथ बड़ी संख्या में जब आप निर्णय लेते हैं ना, आपके देर से निर्णय लेने की कीमत होती है। अब जैसे पांच हजार रुपए की इक्विटी कैश की स्ट्रेटेजी थी, तो कुछ लोग बिलीवर्स होते हैं, कुछ लोग नॉन बिलीवर्स होते हैं। तो नॉन बिलीवर्स ने कहा कि अरे भैया ऐसे ऑफर ऑफर आते रहते हैं, ये तो सब बेचने के तरीके हैं, देख लेंगे आराम से। अब वो पाँच हजार की स्ट्रेटेजी सीधे बीस हजार की हो गई। क्यों? क्योंकि उसमें इतनी वैल्यू है। अब उसके बाद कुछ लोग कहने लगे कि नहीं सर ये इसमें कुछ तो डिस्काउंट दीजिए। अब हम फिफ्टी परसेंट भी दे दें तो भी दस हजार होगा। तो अब इक्विटी कैश की स्ट्रेटेजी का आज कई लोगों ने रिक्वेस्ट किया, तो उसको भी मैं बारह हजार रुपए में ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज में अगले फोर्टी एट आवर्स के लिए रख रहा हूं दोस्तों। तो आज मैंने आपको क्या बताया, सबसे बड़ी ट्रेडिंग मिस्टेक्स के बारे में बताया। अगर आपको पेमेंट करना है तो eight three eight one zero two one three four six, seven zero double six zero four five double eight zero, यहाँ पे गूगल पे, फोन पे या पेटीएम कर सकते हैं। अभी मैं आगे और चीजें बताने वाला हूं कि आगे हफ्ते के लिए कौन से स्टॉक हैं जो आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं, है ना। स्टॉक का नाम मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूं, उसको आपको चेक करना है। आप रुके रहिए, अभी जाइएगा मत, क्योंकि जो काम की इंफॉर्मेशन थी जिसके पर्पज से हम ये दे पाए, आपके साथ पूरा नॉलेज शेयर कर पाए, तो अभी हालत ये होती है कि जब हम अपना नॉलेज शेयर करने के बाद में जब जैसे ही ये बात करते हैं जिससे रेवेन्यू मॉडल बनता है, इतने में लोग भागने लगते हैं। ये ठीक नहीं है दोस्तों। ये पाँच दस परसेंट लोग जो पेमेंट करते हैं उनके पेमेंट की वजह से ये पॉसिबिलिटी बन पाती है कि फ्री में हम सब लोगों के साथ नॉलेज शेयर कर सकें। तो इस चीज को थोड़ा सपोर्ट करने की आप मानसिकता बनाइए, इतना भागने की चीज नहीं है। अब मैं एक और चीज आपको यहाँ पे बता देता हूं कि लॉस मेकिंग मिस्टेक्स जो इंट्राडे ट्रेडिंग में होती है वो क्या होती है, उस पर हम आगे बात करेंगे। आपको अगले हफ्ते गुजरात अल्कली एक शेयर है, गुजरात अल्कली, ध्यान रखना है इसका, ये एक अच्छा मूवमेंट दिखा सकता है, चार्ट में एक बड़ी गुंजाइश दिख रही है, लिख के रख सकते हैं आप गुजरात अल्कली। दूसरा, रियल एस्टेट में अभी आपने देखा मिड एंड स्मॉल कैप में इतनी बड़ी सेलिंग आई, लेकिन रियल स्पेस में उतनी सेलिंग देखने को नहीं मिल रही है। अगर आप डीएलएफ का चार्ट जाके देखेंगे तो डीएलएफ ने बरसों के रेजिस्टेंस तोड़ दिए हैं, लेकिन डर तो रियल्टी सेक्टर से क्यों लगा रहेगा, क्योंकि पिछले दस सालों से लोगों ने रियल्टी में वो वो चीजें झेली है कि उसको भूलना मुश्किल हो जाता है। कई लोगों ने तो मतलब डीएलएफ का नाम लेना भी बंद कर दिया, कई लोगों ने इंडिया बुल रियल एस्टेट या प्रेस्टीज या शोभा या जो भी कंपनीज थी, तो शुरू में वो रेंज बाउंड थे, लेकिन ये बहुत पोटेंशियल कंपनीज, बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनीज है। तो मार्केट के उतार चढ़ाव में आपको चार्ट में चीजें देखनी है, ऐसी अपनी धारणाएँ नहीं बनानी है। तो अब अपने रेजिस्टेंस तोड़ने की वजह से यहाँ पॉसिबिलिटी बनती है कि जो लोग भी वीकली या डेली एसआईपी करके रखेंगे या जिनके पास पैसा कम है वो मंथली एसआईपी करके रखेंगे, इस जगह उनको बड़े अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं। दूसरा, अगर कोई सेक्टर में इस तरह का साइक्लिकल मूवमेंट आ चुका है तो जब जब उसमें वॉल्यूम दिखे, जब जब उसका एलटीपी हाई के करीब हो, उस दिन अगर आप उसमें ट्रेड करेंगे तो आपको वहाँ बड़े-बड़े मूवमेंट देखने को मिलेंगे, इंट्राडे में बड़े-बड़े प्रॉफिट कमाने को मिलेंगे। अब मैं कुछ सवाल आपके अटेम्प्ट कर लेना चाहूँगा। हम्म, एफ एंड ओ कोई प्रॉफिट कर ही नहीं सकता, कोई बात नहीं, जिसको ऐसा लगता है वो छोड़ दे, है ना। क्योंकि मुझे एक बात हमेशा से मेरे सेमिनार्स में भी लगती थी, लोग सेमिनार सुनने देखने आते थे, उसके बाद वो कहते थे कि नहीं सर मार्केट से कोई कमा ही नहीं सकता है। तो फिर मैं उनसे एक ही बात कहता था कि अगर यहाँ पे आप रहें तो अगर आपको कोई उम्मीद दिख रही है, थोड़ा भी भरोसा है तो रहें, नहीं तो आप अपना समय और ऊर्जा बर्बाद कर रहे हैं। भले आप डर जाएँ तो ये कर सकते हैं कि न के बराबर वॉल्यूम पे पहले मैं एक बार एक छह महीने के पीरियड में ट्राई करूँगा, चीजें ठीक होगी तो वॉल्यूम बढ़ाऊँगा, लेकिन ये सोचना बहुत जरूरी है कि संभावना है। दूसरा, एम एंड एम ऊपर जाएगा क्या सर, प्लीज टेल मी। हाँ, एम एंड एम यहाँ से ऊपर जा सकता है, बाजार ऊपर चलेगा तो, लेकिन ध्यान ये रखना है कि कभी-कभी मिड एंड स्मॉल कैप में बड़ी सेलिंग आती है, तब तक लार्ज कैप भागते रहते हैं मोमेंटम में, उसके बाद एकदम से लार्ज कैप में भी सेलिंग आ जाती है, तो एक बड़ा करेक्शन आपका इंतजार कर रहा हो, तो उसमें ध्यान रखना है हमको कि अभी आप अपनी बड़ी कैपिटल लगा के मत रखना बाजार में, आप अपना 60-70% कैपिटल पहले बाहर करके रख लो और फिर नए सिरे से, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आपने पोर्टफोलियो बना लिया ऐसे रैंडम, जब जो मिला ये खरीदा वो खरीदा, कहीं से कुछ भी समझ के। अब आप जब समझने लगे हैं कि कौन सा स्टॉक लंबे समय के लिए अच्छा है, कौन सा स्टॉक फंडामेंटली टेक्निकली स्ट्रांग है, तब जाके आप अपने पोर्टफोलियो में अच्छे 8 या 10 शेयर खरीद के रखें और उनकी एसआईपी करें, तो फिर आपके रिजल्ट बढ़ जाएँगे। पर ऐसे में आप निकल क्यों नहीं पा रहे? 3 लाख रुपए के लिए थे सर, अभी 2.5 लाख दिख रहा है या 2.70 दिख रहा है, 30,000 रुपए माइनस हो जाएँगे। तो 30 माइनस के चक्कर में अगर आप यहाँ पे कुछ करेक्शन नहीं करोगे, चीजें करेक्ट नहीं करोगे, सुधार नहीं करोगे, तो वो धीरे-धीरे 1.5 लाख भी हो सकता है। आपने क्या रखा हुआ है उसमें, उसमें अगर कोई क्वालिटी नहीं है तो अब निर्णय लेना पड़ेगा। पहले गलत कर दिया वो तो चलो अनजाने में कर दिया, लेकिन अब जब आपको जानने का साधन और रास्ता मिल गया है तो भी आप जान नहीं रहे हैं या जानने के बाद भी निर्णय नहीं ले रहे हैं, तो फिर तो गलती होगी ना। आईटीसी अब ऊपर चलने की कोशिश करेगा, आईटीसी अब मजबूती दिखा रहा है, वैसे भी कॉन्ट्रेरियन सेक्टर है तो बाजार के गिरने पे भी आईटीसी ऊपर जा सकता है। एचडीएफसी बैंक ऊपर जा सकता है क्या? हाँ, अभी बाजार अगर चलेगा तो ये ऊपर जाने की कोशिश करेगा। सर आईसीआईसीआई बैंक बहुत अच्छा है, आईसीआईसीआई और एक्सिस बैंक हमेशा मजबूत मजबूती दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। 50 के कैपिटल से कंसिस्टेंटली प्रॉफिट बना सकते हैं? हाँ, 20 के से भी बना सकते हैं। बात कैपिटल से प्रॉफिट बनाने की नहीं है, बात ये है कि आप काम क्या कर रहे हो? आप करते हो दस हजार के कैपिटल से कंसिस्टेंट प्रॉफिट बना सकते हो आप। भेल, भेल अब यहाँ से पलट के अगर मिड एंड स्मॉल कैप ने थोड़ी ताकत दिखाई तो यहाँ से चलने की कोशिश कर सकता है, लेकिन पहले हमको ये देखना पड़ेगा कि mid and small cap space में इंस्टीट्यूशन की बाइंग अब कंटिन्यू होती है कि नहीं है, क्योंकि तेजी के दौर में भी कई बार प्रॉफिट बुकिंग के लहरें आएगी, लेकिन उसके बाद बाइंग भी आ जाएगी। प्रॉफिट बुकिंग करके गए, इतने में फिर बाइंग आ गई, फिर से बाजार भागने लगा। तो मिड एंड स्मॉल कैप कोई महीने डेढ़ महीने के लिए बिल्कुल रेंज बाउंड हो जाएँगे, नीचे चले जाएँगे, नए नए लो बनाएँगे, फिर एकदम से बाउंस करके वापस ऊपर आ जाएँगे। तेजी के दौर में ये सब चलता ही रहेगा। इसलिए दोस्तों बगैर हेजिंग के कभी मत रहना। मतलब कितना भी बड़ा बुल रन हो, अगर लोग कह रहे हैं कि निफ्टी पचास हजार होने वाली है, सेंसेक्स एक लाख होने वाला है, जो भी होने वाला हो, हर चार महीने में एक लंबा करेक्शन आता है, लॉन्ग करेक्शन। उस चार महीने में पचास परसेंट से लेके सत्तर परसेंट ट्रेडर बर्बाद हो जाते हैं। और तेजी के दिनों में ट्रेडर सबसे ज्यादा बर्बाद होते हैं, क्योंकि बाजार ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, ये सवाल नहीं है, आप कौन सी डायरेक्शन में बैठे हो। तो नॉर्मली एक कम समझने वाला या अनट्रेंड अनस्किल्ड ट्रेडर उल्टी पोजीशन बनाता है। वो तेजी में मंदी की पोजीशन बना लेता है, मंदी में तेजी की पोजीशन बना लेता है, इसलिए उसको नुकसान होता रहता है। पेट्रोनेट फ्यूचर आपने लिया है, हेजिंग कैसे करें? पेट्रोनेट का फ्यूचर लिया है तो थोड़ा दूर का कॉल राइट कर सकते हैं अगर कैपिटल है, नहीं तो एक पुट खरीद के रख सकते हैं। यहाँ से च-, थोड़ा चलने की कोशिश करेगा, अच्छा करेक्शन आया था तो चार्ट देखेंगे तो यहाँ पे चार्ट टाटा मोटर में ज्यादा रिस्क नहीं है। सर बैंक निफ्टी ऑप्शन कब लोगे? बैंक निफ्टी ऑप्शन का तो कोर्स तैयार ही है, बैंक निफ्टी पे तो काफी बात हो चुकी है, तो उसकी सिंगल स्ट्रेटेजी लोगे तो आपको हो सकता है दो हजार या तीन हजार में मिले, और दस स्ट्रेटेजी वाला कोर्स लोगे तो छह हजार तीन सौ में ही मिल जाएगा। तो जो दो हजार की स्ट्रेटेजी वो छह सौ रुपए में पड़ जाती है आपको। तो इसलिए कोशिश करना कि बैंक निफ्टी या निफ्टी में काम करना है तो उसका दस स्ट्रेटेजी वाला कोर्स लेके प्रैक्टिस कीजिए। और इक्विटी कैश के लिए आपको मैं कहूंगा ये 325 पीएम की इक्विटी कैश स्ट्रेटेजी जो पहले लॉन्च की थी बारह हजार रुपए में पैंतालीस दिन के सपोर्ट के साथ अभी मिल जाएगी, वो ले लीजिए। और अगर ये ऑफर चल रहा है अभी, है ना, और अगर ये, ये जो लोग लेंगे अभी बारह हजार रुपए पे किए किसी ने और ये स्ट्रेटेजी 325 इक्विटी कैश वाली ली, तो उसके साथ पहले 20 लोगों को हम स्विंग ट्रेडिंग का 6300 का 10 स्ट्रेटेजी का कोर्स भी दे देंगे। मतलब आप देख लिए कितनी वैल्यू हो गई, वही फिर से 43,000 की वैल्यू 12,000 में मिल रही है, क्योंकि दो महीने का हैंड होल्डिंग सपोर्ट कम से कम 40,000 का होता है, पर हम यहाँ 30,000 वैल्यू गिन रहे हैं। साथ में ये स्ट्रेटेजी और एक 10 स्ट्रेटेजी वाला कोर्स ये दोनों मिला के हो गए तेरह हजार के। ऐसे तैंतालीस हजार की वैल्यू बारह हजार रुपए में आपको मिल रही है। अब आपको यहाँ पे कैलकुलेट ये करना है कि पैंतालीस दिनों में पांच सौ रुपए पर डे के हिसाब से पच्चीस हजार रुपए तो पकड़ सकते हो आप। अब उसमें ये गारंटी वारंटी मांगने की बात नहीं है, अपने आप से पूछो कि मैं एक ट्रेडर हूं, एनीवेज मैं काम करके थोड़ा चीजें समझ के चीजें करने तो लग ही जाता हूं, सर के वीडियो देखें, हमको लगता है वहां से कुछ काम का मिल सकता है, इस कीमत में ये चीज मिल रही है, करके देखें क्या, करके देख ले क्या, क्योंकि एक एक दिन में लोगों ने छह छह सात सात हजार आठ आठ हजार बारह बारह हजार के नुकसान फायदे किए हैं। फिर भी उनको जब अपनी जेब से पैसा निकाल के देना होता है, मतलब ये एक मानसिकता का फर्क देखना कि जब हम जेब से नोट निकाल के देते हैं तो आज भी उसको पैसा समझते हैं, और ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो ऐसा लगता है पैसा दे ही नहीं रहा है। जब आपको किश्तों में कोई बड़ी से बड़ी चीज खरीदनी हो तो साठ हजार का फोन खरीद रहा है आदमी, सत्तर हजार का, एक लाख का टीवी खरीद रहा है, एक लाख का फ्रिज खरीद रहा है, और पैसे हाथ से गिन के नहीं देना पड़ रहा है तो उसको पता भी नहीं लग रहा है। लेकिन अगर नहीं पता लग रहा है तो बाद में पता लग जाएगा भाई, वो पैसा है, अगर नोट नहीं है तो भी वो पैसा आप ही का है। पंकज जी, अगर आपके पैसे फंस गए हैं तो आप पहले भले पेपर पे सीखना शुरू कीजिए, जब वहां से उम्मीद आएगी तो एक छोटी सी कैपिटल लेके काम शुरू कीजिएगा, काम बन जाएगा। आईसीआईसीआई बैंक अच्छा परफॉर्म करेगा आने वाले समय में, बाजार में जब जब करेक्शन आएगा थोड़ा करेक्शन देखने को मिलेगा, लेकिन हर एक रिकवरी के साथ अच्छी रिकवरी मिलेगी। एफ एंड ओ सिर्फ बाय करना नहीं, एफ एंड ओ को जब मौका आएगा तो फ्यूचर को शॉर्ट भी किया जा सकता है, लेकिन शॉर्ट वाली बात अभी हमने आपको इसमें डिस्कस नहीं की है। शॉर्ट वाली चीज में यही होगा कि वॉल्यूम शॉकर में जाके अगर हमने देखा कि कोई फ्यूचर बिल्कुल अपने लो के करीब है और निफ्टी ने अपना वीकली लो तोड़ दिया है और सेक्टर में करेक्शन आया है, तो वहां पे हम शॉर्ट सेलिंग करके रख सकते हैं। शॉर्ट सेलिंग के इंट्राडे शॉर्ट सेलिंग करके वहीं प्रॉफिट बुक कर लिया तो ठीक है। कई स्टॉक जो गैप डाउन बंद होते हैं वो अगले दिन गैप अप खुल जाते हैं, परेशानी हो जाती है, इसलिए हमने उसको स्पेशली अवॉइड किया है, क्योंकि उसमें वेट करके बाइंग के केस में अल्टीमेटली बाजार में हम देखते हैं कुछ समय बाद लेवल वापस आने की संभावना बनती है, क्योंकि आप एक स्ट्रांग ब्रेकआउट वाले स्टॉक को लेके बैठे हैं। शॉर्ट सेलिंग में जरूरी नहीं है कि चीजें एक बार, जैसे एग्जांपल देता हूं मैं, जस्ट डायल सात सौ साढ़े सात सौ रुपए था, किसी ने वहां उसको शॉर्ट कर दिया। टाटा केमिकल, केमिकल अभी सात सौ था, किसी ने शॉर्ट कर दिया, टाटा केमिकल आठ सौ तीस आके खड़ा हो गया। अब ये अगले दो साल से नहीं जाए, ये भी पॉसिबल हो सकता है। तो शॉर्ट सेलिंग के लिए हम अलग से एक एडिशनल वीडियो बना के दे देंगे, लेकिन हमारा रुझान ये रहेगा कि बाइंग पे थोड़ा ज्यादा ध्यान देना, शॉर्ट सेलिंग पे कम ध्यान देना।
ठीक है? तो दोस्तों अभी मैं इजाजत चाहता हूं, आप लोगों के पास ये सबसे सुनहरा मौका है। हमारा 6 मंथ का जो कोर्स है उसके लिए एक डिक्लेरेशन कर देता हूं। 99,000 का एक कोर्स 84,000 में आज बुक हो रहा है, सिर्फ पहले 10 लोगों के लिए। 84,000, 16,000 की छूट, 15 से 16,000 रुपए की छूट की ट्रेनिंग, जिसमें हर हफ्ते दो बार वन ऑन वन आप हमारे साथ क्लास करते हैं। उसमें intraday, future, option, fundamental, technical, IPO, mutual fund, सब कुछ, ट्रेडिंग साइकोलॉजी, सब कुछ आप उसमें सीखते हैं। वो कस्टमाइज ट्रेनिंग है, क्योंकि जब आप हमारी बात सुनते हैं तब आप थोड़ा सीखते हैं, लेकिन जब हम आपकी बात सुनते हैं तो हम पूरी तरह समझ लेते हैं कि बीमारी कहाँ है और उसका इलाज क्या है। हर एक आदमी का अपना लॉस मेकिंग पैटर्न होता है, हर एक आदमी क्यों प्रॉफिट आधा लेके आ पाता है वो हमको साफ दिखता है, और उसमें जब हम बदलाव लाते हैं तो इंसान ही बदल जाता है। तो इसलिए वो लाइफ टाइम में एक सबसे पावरफुल ट्रेनिंग हो सकती है। 6300 के 10 स्ट्रेटेजी के कोई भी कोर्स से भी शुरुआत कर सकते हैं। Zero lossoption ट्रेड में कोई सिंगल स्ट्रेटेजी वन ट्रिपल नाइन की या टू ट्रिपल नाइन की है वो भी आप ले सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रखें कि अकेली स्ट्रेटेजी महंगी पड़ती है आपको, और 10 स्ट्रेटेजी का कोर्स ज्यादा सिखाता भी है और सस्ता भी पड़ता है, है ना। तो वैसे तो अभी मैं आपको इतना सारा कंफ्यूजन छोड़ के ये कहूंगा कि दो स्ट्रेटेजी, इक्विटी कैश के लिए 325 पीएम स्ट्रेटेजी और फ्यूचर एंड ऑप्शन के लिए आज की जो 325 स्ट्रेटेजी है पीएम, ये जिंदगी भर के लिए ले लो, फिर आप कुछ और नहीं भी लोगे तो भी आप जिंदगी भर काम करते रहोगे अच्छे से। और इसमें हमको आपके डिसिप्लिन्ड होने का, समझदार होने का, ध्यान रखने का, बहक जाने का, किसी की चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप, अगर आप हमारी बात पूरी तरह सुन के मान रहे हो आधी भी, तो आपका काम हो जाएगा, आपको कभी परेशानी नहीं आएगी। थैंक यू वेरी मच दोस्तों। Eight three eight one zero two one three four six पे अभी आप फोन पे, गूगल पे, पेटीएम कर सकते हैं ज्वाइन करने के लिए। कोर्स आपको मिल जाएगा जितनी जल्दी हो सके। अभी मैं उसका टाइम डिक्लेयर नहीं कर रहा हूं, लेकिन कोशिश करूंगा कि आज ही मिल जाए। ठीक है, आज ही आप देखें और कल से आप पैसा बनाना शुरू कर देंगे। ये स्ट्रेटेजीज इतनी ज्यादा इफेक्टिव होती है कि 3 दिन के अंदर ही रिजल्ट देना शुरू कर देती है। कई बार तो 3 दिन के अंदर पूरा फी रिकवर हो जाता है, लेकिन हम वो बात नहीं करते। इसलिए नहीं करते कि जो इंसान इतना उतावला है कि वो इस पैसा देने के पहले सोच रहा है कि पैसा कहाँ मिलेगा, कब मिलेगा, जल्दी मिलेगा कि नहीं मिलेगा, वो अच्छा ट्रेडर नहीं है। अच्छा ट्रेडर वो इंसान जो ये कहता हो कि मैं 1 लाख रुपया खर्च कर दूं और अगर मुझे रोज का 500 रुपया भी मिले और साल भर में 1.25 लाख मिले तो भी चलेगा, तो फिर उसको साल भर में 5 लाख लेने से कोई रोक नहीं सकता, है ना। थैंक यू वेरी मच।
सीखते रहिए। W W W stock forex course dot com, W W W speed earning dot com, Facebook पे हमको फॉलो कीजिए, Twitter हैंडल पे फॉलो कीजिए, Instagram पे फॉलो कीजिए वहां पे। और एक एक मिनट के शॉर्ट वीडियो में हम फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग दे रहे हैं दोस्तों। ये मत समझना कि पेड कोर्सेज हैं तो हम फ्री ट्रेनिंग के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। कई लोगों के पास टाइम भी नहीं था, पैसा तो खर्च करना ठीक है, वो टाइम भी नहीं खर्च करना चाह रहे थे। एक एक मिनट में इस इस तरह की चीजें हम उनके साथ शेयर कर रहे हैं। एक बार अगर आपने उसका इस्तेमाल किया तो सीधा उसका फायदा समझ में आएगा। Enjoy the weekend with family. सीखते रहिए, कमाते रहिए, डरिए मत, हम आपके साथ हैं।